पहले अचानक ये कार्यक्रम तय हुआ कि सरस्वती के ससुराल में मकान बनना चाहिए। कोई प्लानिंग नहीं थी। शुरू में केवल इतना इतना प्लान था या ऐसा मन में था कि केवल एक अभी रहने लायक बरसात आने के पहले एक एक पक्का आसरा बन जाए, बाद में उसको गोदाम की जगह काम ले लेंगे, कुछ भी कर लेंगे तो उससे ही काम चल जाएगा। और जब जिस दिन यहाँ पाठ करने के लिए मैं आया तो सरस्वती ने कागज़ दिखाया कि काकोसा देखिए कैसे ठीक रहेगा क्या नक्शा। मैं सोच रहा था कि वो एक तो गोदाम की बात थी, इसमें तो दो कमरे, इधर नाल, इधर रसोई। देखो बाप जी दया करके पूरा कर दें। तो जो ये पक्का उदाहरण है, ऐसे हमेशा उदाहरण मिलते हैं अपने को, अपन तो सावचेत नहीं होते कि जो बाप जी के भरोसे रहते हैं तो बाप जी इतने करुणा सिंधु हैं, कृपा सागर हैं, इतने बड़े दाता हैं कि जो अबोध बालक के भाव से शरण लिए हुए रहते हैं, उनके लिए जितना वो ठीक समझते हैं उतनी व्यवस्था अपनी तरफ से करते हैं, अपनी तरफ से कर देते हैं, चाहे अपनी मांग हो या नहीं हो, चाहे अपना इतने इरादा हो कि नहीं हो, चाहे अपने पास इतनी व्यवस्था हो कि नहीं हो, लेकिन जो उनको देना है तो वो हजार हाथ वाले हैं और देते हैं। और बहुत सुंदर, ये तो हवा महल जैसा बाद में जाकर के, क्यों ऊंचा है, चारों दिशाओं से हवा आने का, प्रकाश आने का बाकायदा इसमें सुविधा है। तो इतना सुंदर, और ये कोई बड़ी बात तो नहीं है, बाप जी के लिए तो कुछ है नहीं ये। और जो दुनिया की नेमत को बड़ी बात मानता नहीं, उनको ही देते हैं, क्योंकि यदि देवें बाप जी और अपन उसकी आसक्ति में, ममत्व में फंस जाएं तो उसमें तो अपना भला नहीं है, और जिस चीज़ में अपना भला नहीं है वो बाप जी चाहते नहीं हैं। इसलिए जैसी उनकी मौज, जैसे वो दुनिया में रखना चाहें रखें, तो अपने बच्चों को तो माँ हमेशा आराम में ही रखेगी, जबकि ये हमारा असली घर नहीं है, ये दुनिया हमारा असली घर नहीं है। इस बात को हम तो फिर भी भूलते ही हैं, भूले हुए जैसे ही हैं, हमें याद नहीं रहता। लेकिन बाप जी तो इस बात को सदा याद रखते हैं कि ये बच्चे हमारे यहाँ पे परदेश में भटके हुए हैं, इनको अपने स्वयं के घर में, जो इनका भी खुद का भी घर है, हमारा, आप तो वहाँ से आए ही हैं, तो वहाँ लेके जाना है। फिर भी जब तक यहाँ विश्राम है तब तक भी तकलीफ में कभी नहीं रखते। शर्त यही है कि अबोध बालक के भाव से उनकी शरण लें और अपनी कोई कामना पेश न करें, जितना वो दें उतना ले लें। तो इस तरह से तो वो जगत के सारे काम हमारे संवारते ही हैं। लेकिन उनका ये भी हुक्म है, ये उनका आदेश ही है और हमारे लाभ का है। उनका हर आदेश, हर उपदेश हमारे भले के लिए है। तो आपका ये हुक्म है और हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम उसका पालन करें कि जगत के पदार्थ जो बाप जी देते हैं, परिवार भी उनका दिया हुआ है, माँ बाप उन्होंने दिए, माँ और बाप के दिल में हमारे लिए स्नेह किसने रखा? उस मालिक ने रखा, जिससे हमारा दुनिया में पालन पोषण सरल हो गया। हमारे बहुत हितैषी हैं न, उदाहरण के लिए माँ बाप को ही लें तो माँ बाप जो हमारा हित चिंतन करते हैं, हमारे लिए दौड़ भाग करते हैं, हाँ हमारे काम में कोई विघ्न न आ जाए उसके लिए पहले से सोचते हैं, इस सब के पीछे कौन है? इस सब के पीछे वही ताकत है बाप जी के हित चिंतन की। और हमारे सच्चे हित मित्र, अपन रोज पाठ में बोलते हैं ना, सतगुरु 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 स्वामी, हित मित मेरे सतगुरु स्वामी, हमारे हित, हमारा हित सोचने वाले, हित करने वाले और हमारे असली मित यानी मित्र केवल बाप जी ही हैं। लेकिन उनका एक हुक्म है कि जितना वो देंगे और भी देते रहेंगे, हमें कभी किसी बात की तकलीफ नहीं आने देंगे, लेकिन हम उसमें आसक्त न हो जाएं। आसक्त का मतलब है उसके बंधन में, उसके साथ ममता के बंधन में जगत के लोग, जगत के पदार्थ, जगत के सुख और आराम के साधन, जगत की मान बढ़ाई, इसके अंदर हमारा लगाव इतना न हो जाए कि बाप जी को भूल जाएं। और लगाव बिल्कुल ही न हो तो और भी अच्छा है।
उनकी दी हुई चीज़ है और वो और देते रहेंगे, और यदि वापस ले ले तो भी अपना क्या गया। सचमुच में इस भावना से रह सकें तो कभी कोई विघ्न आएगा नहीं। और इसी ममता की जेवड़ी से, यानी ममता की रस्सी से पूरा जगत बंधा हुआ है। पूरा जगत इसी से बंधा हुआ है, इसलिए यहीं पे रह जाएगा। ये जड़ सामान, यहाँ के जड़ सुख, यहाँ के हर चीज़ नश्वर है, जड़ है, जड़ता की ये रचना है। और इससे, इसके साथ हमारा बंधन यानी आसक्ति, ममता अगर गहरी हो गई तो फिर हम जड़ के साथ बंधे हुए यहीं रह जाएँगे। बाप जी हमें निर्मल चैतन्य के देश में ले जाना चाहते हैं। और मैंने निवेदन किया कि ये बंधन या आसक्ति की डोरी है जिससे पूरा जगत बंधा हुआ है। सतगुरु कबीर साहब का फरमान है, जय जेवरि से जग बंध्यो तू जन बंदे कबीर। सेवकों को हुक्म है कि जिस जेवड़ी से, जिस रस्सी से, जिस बंधन से पूरा जगत बंधा हुआ है, लेकिन भाई तू मत बंधना। क्यों? कि मैंने जैसा अभी पहले चर्चा में आया कि अगर जड़ से बंधे हुए रह जाएँगे तो बाप जी के चरण छूट जाएँगे, बाप जी का नाम छूट जाएगा, और बाप जी के नाम और चरण से बंधे हुए रहेंगे। रहना इसी मकान में है, रहना इसी दुनिया में है, यही दुनिया के लोगों के साथ में प्रेम से रहना है। जब तक यहाँ का आशा बासा है, अंजल है वहाँ, तब तक यहीं पूरे करना है समय। लेकिन हर पल बाप जी के चरणों में हमारा स्नेह का बंधन, प्रेम का बंधन मजबूत होता जावे, दुनिया से कमज़ोर होता जावे, ये कोशिश करते रहना है। और जो बंधन है नहीं, उस नए बंधन को पैदा नहीं करना है। अगर इस उपदेश का पालन नहीं कर पाएंगे तो हम भी बंधन में आ जाएंगे, क्योंकि एक दिन तो ऐसा था जब हम बाप जी के चरणों में ही थे। तो यहाँ आकर के इस भव सागर के गहराई में, इतने दुख के समुद्र में बंधन में आ गए, इसलिए कि हम जो ना, हमारा ख्याल, हमारी तवज्जो, हमारी चाहना में माया बस गई तो इस माया देश में उतर गए। तो बाप जी का फरमान है कि जय जेवरि से जग बंध्यो तू जनि बँधे कबीर, जासी आटा लोन जो सोन समान सोन समान शरीर। सोने जैसा ये नर्तन, सोने का मतलब है कि बहुत सुंदर भी है, बहुत काम का है, इसलिए सुंदर से तो क्या लेना देना है, ज़्यादा नष्ट हो जाता है एक दिन, और बुढ़ापे में सुंदरता कम होते होते मरते वक्त डरावना भी हो जाता है। सोने से मतलब है कीमती, सोने से मतलब है सुहावना, सोने से मतलब है बहुत इससे ऊंचा लाभ का काम लिया जा सकता है, बहुमूल्य है। सोने जैसा शरीर यानी कि देव दुर्लभ शरीर, बार बार मिलता नहीं, बहुमूल्य है, अमूल्य है। ये पता ही नहीं चलेगा कहाँ गया। हमारे बीच में कितने लोग हमारे सामने से चले जाते हैं, ज़्यादा दिन नहीं हुए, जो अभी अभी गए हैं उनको भी अब कहाँ गए कोई पता नहीं था, पता नहीं चलता। जैसे आटे में नमक डाला, आटा सानते हैं बहनें, माताएं जब रसोई बनाती हैं तो आटे में थोड़ा सा नमक डालते हैं और पानी डालने के पहले उसको मिला लिया, पानी डाल के मिला लिया। अब नमक को ढूंढो तो कहीं मिलता है? ऐसे ही ये शरीर आज तो दिख रहा है, नमक अलग है जब तक तो दिख रहा है, और इस जड़ माया में जो मिक्स हो गया, और जब ये शरीर का समय पूरा होना पूरा हुआ और ये चला गया, फिर कहीं ढूंढने से मिलने वाला नहीं है, ढूंढने से दिखेगा भी नहीं। तो जासी आटा लोन जो सोन समान शरीर। इसलिए बाप जी का हुक्म है कि जगत में रहें खूब प्रेम से, जगत के सब काम भी करने हैं, शरीर की सार संभाल का काम, परिवार के सार संभाल का काम, सब कुछ करना, खेती बाड़ी करनी है, अपने शरीर का रख रखाव करना, मकान जायदाद सब संभाल के रखना है, ऐसा नहीं कि इसको उजाड़ना है, लेकिन फिर भी इसमें ममता नहीं होनी चाहिए, अपना नहीं है। है तो अपना इस नाते से अपना है कि बाप जी ने दिया है तो बाप जी का है तो अपना है, लेकिन फिर भी छोटा बच्चा माँ के भरोसे रहता है, माँ चाहे जो करे। तो बाप जी ने दया करी और ऐसे ही बाप जी हमारा पूरा जीवन और उसके बाद का, इस जीवन के बाद के जीवन का, यानी दीन का और दुनिया, दुनिया का और दीन का, लोक का और परलोक का, सारा ही भार, सारे योग क्षेम की गारंटी बाप जी लेना चाहते हैं। ले सकते हैं ऐसा नहीं है, लेना भी चाहते हैं कि बाप जी चाहते हैं हमें सौंप दिया जाए, जिससे कि हम निर्द्वंद होकर के प्रेम से उनका नाम ले सकें। और ये कोई कपोल कल्पित बात नहीं है, बाप जी का ऐसा बिरुद है, सत्संगी सब जानते हैं, पूरा सनातन धर्म जानता है। भगवान ने अपने श्रीमुख से श्रीमद् गीता, भगवत गीता में फरमाया है, योग क्षेम वहाम्यहम, कि जो मेरी शरण है उनके योग क्षेम की, यानी कि उनके कुशलता की, उनका कुशल, उन, उनकी कुशलता का भार मैं वहन करूंगा। ये भगवान ने स्वयं अपने मुख से गारंटी दी है। तो ये बाप जी का बिरद ही है, इसलिए निश्चिंत रहें। सारे काम सारने वाले हैं, सारते आए हैं अपने प्रेमियों के, अपने भक्तों के, जो उनके शरणागत हैं, जो उनके बालक वत हैं, उनके सारे काम वही निभाते हैं, वही सारते हैं। और ये एक उदाहरण नहीं है, ऐसे हमेशा हमारे साथ बाप जी की दया इस तरह से बरसती है। हम तो कुछ कुछ कृतज्ञ नहीं हैं, इसलिए याद भी नहीं करते, महसूस भी नहीं करते कि ऐसी बाप जी की दया है, ऐसी बाप जी ने दया करके सब काम किया। जिन चीज़ों का इंतज़ाम हमारे पास नहीं था, जिन चीज़ों की हमारे दिमाग में नक्शा कल्पना नहीं थी, उन सब अच्छे अच्छे कामों को और हमारी ज़रूरत के कामों को बाप जी ने दया करके पूरा किया और पूरा करते आए हैं, आगे भी करेंगे। जब से ये शरीर दिया है तब से, उसके पहले से वो हम भूल गए हैं, लेकिन हैं तो उनके ही। तो इस तरीके से जगत में रहना सीखें कि जगत में जो कुछ है हमारा नहीं है, बाप जी का है, उस प्रभु का दिया हुआ है और हम उसके अमानतदार हैं। हमें उसकी देख रेख का जिम्मा दे दिया है तो उसको काम ले सकते हैं, लेकिन ममत्व नहीं, उसमें लगाव नहीं, रात दिन उसके बारे में सोचते रहे ऐसा नहीं। जगत के काम और जगत की चीज़ें ऐसी है कि सब कुछ ठीक करने के बाद भी, सब कुछ उसका पक्के से पक्का इंतज़ाम करने के बाद भी ये चीज़ें नष्ट होने वाली होती है। और कभी-कभी कोई काम ऐसा होता है जो हमारे मन पसंद का नहीं होता, तो उसमें भी उतना ही खुश रहने का हमारा फ़र्ज है। जो काम हम चाहते हैं वैसा हो गया, जैसा नक्शा अपन ने बनाया, बाप जी ने दया करके उससे ज़्यादा सुंदर बना दिया। अपन ने उसमें नाड़ ऐसे गढ़वा पत्थर की थोड़ी सोची थी, लेकिन बाप जी ने दया करके कर दी। और यदि हम सोचें और उससे कुछ हल्का बाप जी कर दें तो तो बाप जी का प्रेम तो उतना ही बढ़िया है, हम कम फंसेंगे, इसमें कोई मौज होगी, हमारे भले की मौज है। ऐसी भावना से जगत में रहना सीख जाएँ तो फिर कोई बंधन हमें लगेगा नहीं। सारे काम निष्काम भाव से करें, सारे काम फल की इच्छा को छोड़ करके करें, सारे ही काम जगत के बाप जी की दी हुई सेवा समझ के करें। और जो काम सुधर गया वो उनका, और जो बिगड़ गया वो काम तो उनका, लेकिन बिगड़ा हमारी नादानी की वजह से। ऐसा ही तो होता है। काम जो सुधरते हैं वो मालिक दया करके सुधार देते हैं, लेकिन बीच में औजार कौन है? मालिक तो गुप्त रूप से दया करते हैं, गुप्त रूप से करवाते हैं। औजार हम लोग हैं, हमारे माध्यम से करवाते हैं। औजार में कमजोरी हो, औजार अधूरा हो तो कोई काम ठीक नहीं भी होता। तो जो काम में कमी रह जाती है वो हमारी वजह से। बलि करे सो राम जी के सतगुरु के संत। जो काम भला करते हैं वे मालिक करते हैं, या गुरुदेव दया करके करते हैं, या संतों की कृपा से होता है। या तो मालिक दया कर दें, या सच्चे पूरे गुरु दया करते हैं, या संतों की कृपा और आशीर्वाद से भी होता है। बलि करे सो राम जी के सतगुरु के संत, बूंदी बने सुभाग सू ऐसी उर धारंत। और जो काम ठीक नहीं बना, मारवाड़ी का है ये कवित, ये कोई महापुरुषों की वाणी है, राम सनेही संप्रदाय के महापुरुषों के किन्हीं की वाणी है। तो जो ठीक नहीं हुआ वो हमारे भाग्य की कमी से ठीक नहीं हुआ, ऐसी मन में धारणा रहनी चाहिए। भली करे सो राम जी के सतगुरु के संत, बूंदी बने सो भाग सू ऐसी उर धारंत, ऐसी उर धारंत तबे कुछ बिगड़े नहीं। ता सेवक की लाज प्रतिज्ञा राखे साईं।
अब यदि हमेशा जो जो काम सफल होते हैं, पूरे होते हैं, ठीक ढंग से हो जाते हैं, तो एक तो अपन मुंह से कहते हैं कि भाई बाप जी की दया से हो गया, अंतर में वो वैसी सद्भावना, वैसी गहरी श्रद्धा की भावना, वैसी गहरी अदब नहीं है, वैसी गहरी शरणागति नहीं है, वैसा समर्पण है नहीं जैसा दिखाते हैं, तो कुछ कपट का अंश भी हमारे व्यवहार में रहता है। अब मेरे जैसे कि ज़्यादा भी रहता है, कईयों के कम रहता है, तो वो भाग्यशाली हैं। लेकिन यदि किसी के दिल में मुंह से तो कहने की जरूरत ही नहीं है, सचमुच में ये भावना हो कि मालिक बाप जी बड़े दयालु हैं, दया करके सब बिगड़ी हुई को सुधारते हैं, करते करते मैं काम बिगाड़ता हूँ, बाप जी फिर दया कर करके उसको सुधारते जाते हैं। मेरे स्वार्थ के काम भी, परमार्थ के काम भी दया करके, परमार्थ के काम में मन बिगाड़ता ही है। बाप जी के भोग लगाते वक्त भी बाप जी के आसन पर बाप जी के भोग की थाली रखी और उस वक्त झुक करके नमस्कार किया, और मेरा मन जब झुक रहा था तब तक बाप जी को भोग लगाना ये याद था, और जब तक झुका तब तक उड़ गया, यानी मन कहीं और चला गया। और फिर गर्दन ऊंची करी, तब ये ख्याल आया कि भोग तो लगाया नहीं अपन ने, तो ढंग से तो नहीं लगाया। तो कौन सा काम अपना मन सुधारता है? ये तो एक उदाहरण दिया मैंने, मेरे साथ ऐसा रोज बीतता है। क्या करें, मन बड़ा दुष्ट है और किसी किसी का ज़्यादा मगरूर होता है मेरे जैसे का। तो यदि किसी के दिल में ये सच्चाई से धारणा हो कि जो कुछ अच्छा करते हैं वो आप जी करते हैं, जो कुछ बिगड़ गया वो मेरे, मैंने अपने स्वभाव की मलिनता से, मन की मलिनता से बिगाड़ दिया, ऐसी उर्धारंत तबे कुछ बिगड़े नहीं। यदि ऐसी धारणा मन में सचमुच में हो, यानी इसमें कपट तो चलता नहीं, क्यों, किसको दिखाना है, वो मालिक तो घट में बैठा सब देख रहा है, ज़्यादा सफाई देने की भी ज़रूरत नहीं, जितनी बिगड़ गई उनको तो पता है कैसे बिगड़ी, हमने जो जो गलती करी उनको पता है, जो जो गलत विचार मेरे दिल में उठे बाप जी ने तो उसी वक्त लख लिया, उसके पहले ही जानते थे। अब सफाई देने से फ़ायदा क्या? सफाई दे करके वो एक तरह से बड़े आदमियों के सामने जैसे जबान लड़ाई जाती है ना, वो और गुना एक और बनता है।
पहले कपट करते हैं, पहले गलती करते हैं, फिर कहते हैं कि नहीं करी है ऐसी गलती बनी नहीं, थोड़ी बहुत बन गई, उसमें कारण दूसरा था। ये सब फिर ये बेहूदगी है, ये भी बाप जी की बेअदबी है, जो सब जानते हैं भाई। तो ऐसी उर्धारंत तबे कुछ बिगड़े नाही, ता सेवक की लाज प्रतिज्ञा राखे साईं। यदि उस सेवक ने कभी कुछ मन में कोई संकल्प कर लिया, वैसे तो करते ही नहीं है, भक्त होते हैं वो तो बाप जी के भरोसे ही रहते हैं, जैसा बाप जी चाहें वैसा करें, लेकिन भाई दुनिया में रहते हैं और कभी हो जाता है, सोच लिया कि ये काम ऐसा हो जाए तो ठीक है, तो फिर उस काम को सिद्ध होने से कोई नहीं। यदि वो काम निषेध कर्मों में शामिल नहीं है, उस वर्ग का होगा तब तो, क्योंकि जो हमारे हानि का काम होगा, मर्यादा की सीमा के उल्लंघन, जिस मर्यादा की सीमा का उल्लंघन जिस काम में होता है, वो तो बाप जी दया करके हमें उससे बचाएंगे, उसमें नहीं फंसने देंगे, भले ही हम चाहें प्रार्थना भी करें। लेकिन यदि मर्यादा सम्मत काम है, किसी का इसमें कोई, किसी का कोई नुकसान नहीं होता, तो ऐसा संकल्प भी यदि भक्त के मन में जगत का संकल्प भी उठ जाए तो मालिक दया करके उसको पूरा करते हैं, उसका मन रखने के लिए, सेवक का मन रखने के लिए कि भाई इसने कह दिया तो अपन ने कह दिया, मंजूर है। नरसी जी ने सोचा कि मायरा भरना है, तो वो जो बिटिया आई थी निमंत्रण देने के लिए पीहर नरसी जी के यहाँ, उसने जानती थी कि भाई मेरे पिताजी के पास तो कुछ है नहीं, ये तो रात दिन जो है वो भगवान के गुण ही गाते हैं, तो अब मायरा भरें कि भले नहीं भी भरें, क्या करें, कहाँ से भरेंगे बेचारे। तो उसने कहा कि पिताजी मायरे की कोई बात नहीं है, मेरे ससुराल वाले थोड़े लालची ज़रूर हैं, लेकिन मैं प्रेम से उनको किसी तरीके से समझा दूंगी कि मायरा बारा अब जो शादी के वक्त दे दिया सो दे दिया, और कभी होगा तो दे देंगे, आज हमारे पास नहीं है। मेरे जो भाई थे वो तो कम उम्र में चले गए, तो मेरे पिताजी अब उम्र वाले हो गए हैं, कहाँ से लावें, मैं समझा दूंगी। नरसी जी प्रेम में मगन थे, बोला कि बिटिया ने क्या कहा, इतनी क्यों दिल छोटा करती है, भर देंगे, तेरे भाई कहाँ चले गए, तेरे भाई चले गए तो चले गए, कान्हा जो है वो सांवरिया तेरा भाई है, वो, वो भरेगा, क्यों नहीं भरेगा, वो भाई नहीं है तेरा, मैंने आज तक उनको कोई काम, अ, बताया ही नहीं, और बताएं तो इनकार थोड़ी करेंगे, तू जा निश्चिंत रह, मायरा लेके आएंगे, कह देना मेरे पिताजी मायरा लेके आएंगे।
उसने सोचा कि पिताजी कह तो रहे हैं, फिर वहाँ जा, मेरी सास ऐसी है, फिर वो वो ताने मारेगी तो क्या करेंगे। अब पिताजी तो कह रहे हैं नहीं नहीं कुछ नहीं होगा, अब ये भगवान के भरोसे कह रहे तो मैं ऐसा भी कैसे कह दूँ भगवान के भरोसे ज़्यादा क्यों रहते हो, कहीं भरोसा टूट नहीं जाए, ऐसा तो कभी होता ही नहीं है, मेरे पिताजी का भरोसा तो अखंड है। अब क्या करे, वो चली गई। उसने जाके ससुराल में कह दिया कि ठीक है, मेरे पिताजी मायरा समय पे लेके आएंगे। सास ने कहा तेरे पिताजी लेके आएंगे? बोला हाँ। बोले तेरे पिताजी के पास क्या सामान है जो लेके आएंगे? बिटिया बेचारी ना ना उत्तर हो गई, क्योंकि वो जानती थी कि अब इनसे जबान कैसे लगाएं, बड़े भी हैं और पिताजी का तो पास है तो कुछ नहीं। अब बाकी लोगों से जो परमार्थ नहीं उनसे ये सब तो कैसे कहें कि मेरे पिताजी के मायरा भरने के लिए भगवान खुद आएंगे। और पिताजी को जितना भरोसा था उतना उस बिटिया को भी नहीं था। लेकिन नरसिंह जी ने कह दिया कि नहीं भरेंगे। क्यों नहीं भरेंगे, भगवान को भरना पड़ेगा। और रवाना हो गए मायरा के लिए। और साथ में कौन जावे, रिश्तेदार तो कोई जावे नहीं, तो भजन मंडली साथ में थी, जो हमेशा उनके साथ भजन मंडली थी, जो हमेशा भगवान के गुण गाते थे मिलजुल करके, उन लोगों को ही ले गए। अब वो ले गए, पहुंच गए गुजरात में अंजार नाम का कस्बा है, वहाँ पहुंच गए। वो समझ गए सामान तो दिख जाता है मायरा भरने वालों का, बड़ी बड़ी अटैचियाँ हो, नई नई हो, तो वो तो छिपी हुई नहीं रहती सामान, तो तो वो सामान तो था ही नहीं। तो ससुराल वाले समझ गए, सास जो बिटिया की सास थी वो भी समझ गई कुछ नहीं है, फिर भी क्या करें, समझी हैं, आ गए तो आ गए। लेकिन समय पर भगवान पहुंचे और ऐसो भर्यो मायरो जाको तिरलोकी जस गायो, ऐसा मायरा भरा कि पूरी त्रिलोकी में उसका यश फैल गया। किसका? नरसिंह जी का, कि भगवान नरसिंह जी के यहाँ जाकर के ऐसा उनका काम उन्होंने निभाया। तो मालिक तो दयालु हैं, ऐसा ही अपने प्रेमियों के निभाते हैं। अपने को तो कोशिश ये करनी है कि दुनिया के सब काम करें, लेकिन उसमें उलझे नहीं। ममत तो कुछ नहीं, काम अपना नहीं। और फिर भगवान सबकी, जैसे बाप जी कभी अपने इस तरह के जो आश्रित बाप जी के ऊपर जो आश्रित भरोसे बाप जी के जीवन निर्वाह करने वाले सेवक हैं, जो उनके बालक हैं, उनका कोई काम कभी अधूरा रहता नहीं। इस भावना को मजबूत रखें। और जो शुरू में अपन ने विचार किया था, जो <clears throat> कबीर साहब की साखी पर, कि हमें उस रस्सी से बंधना नहीं है जिस रस्सी से पूरा जगत बंधा हुआ है। जेहि जेवर से जग बंध्यो तू जनि बंधे कबीर। जिस रस्सी से जगत बंधा हुआ है तो अपने सेवकों को हुक्म देते हैं कि भाई तू उससे मत बंधना। फिर यदि अपन भी बंध गए तो फिर बाप जी के सेवक होने का, बाप जी के बालक होने का फायदा क्या? तो नहीं बंधना है। और रस्सी कौन सी है? रस्सी तो आसक्ति की है। मोर तोर की जेवरी बटी बांध्यो संसार। मैं और मेरा ये अपनापन का भाव आ गया, तू और तेरा ये परायपन का भाव आ गया। कुछ चीज़ें मेरी है, उनके अंदर मेरी आसक्ति है, पराई चीज़ों को हासिल करने के मेरे मन दिल में हमेशा कामना रहती है। ये ये सब माया का रूप है। मोर तोर की जेवरी बटी बांध्यो संसार। इसी से जो है ना माया ने संसार को बांध करके रखा है। तो बाप जी साहब का फरमान है कि दास कबीरा क्यों बंधे जाके नाम आधार। जिसके नाम का आधार है वो क्यों बंधे, यानी वो नहीं, वो बच सकता है, वो नहीं बंधेगा। तो मैंने जैसा शुरू में निवेदन किया, पूरा ख्याल ये रखें कि जगत के सब काम करें, अपने से घर में जो बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, उनकी आज्ञा का पालन करते हुए उनकी सेवा करें। गृहस्थी के सब काम भी करने हैं, खेती बाड़ी, उपार्जन का काम, भरण पोषण का काम, ये सब करना है, ये सब करें। लेकिन मुख्य तवज्जो हर दुनिया के काम को करते हुए भी बाप जी के चरणों में, बाप जी के नाम के स्मरण में लगी रहनी चाहिए। दरियाव जी महाराज रेण में हुए हैं, आपने फरमाया है, हाथा सू दंदो करे, मुख सू सुमिरे राम। दरिया सो सो दो बने, जो बने न लाखाई खर्चे दाम। हाथों से दुनिया के सब काम करते रहे, लेकिन मुंह से जो है वो मालिक का नाम या सुमरण करता रहे। तो दरिया जी साहब फरमाते हैं कि ऐसा सुंदर सौदा बन जाएगा कि जो कितना भी पैसा खर्च करने से नहीं बन सकता, पैसा खर्च करने से नहीं बनेगा। कल भी इस बात की चर्चा हुई थी, कबीर हीरा बन जिया मान सरोवर तीर। मान सरोवर के तीर पर हीरे का व्यवसाय, हीरे का सौदा, हीरे का धंधा करेगा कौन? जो हर समय नाम के सुमरण में लगा रहेगा। तो इस बात का ख्याल रखें और आज की चर्चा को यहीं विराम।